नमस्कार प्यारे बच्चों आज हम बड़े ही स्वेधन सील मुद्दे पर वीडियो बना रहा हूँ और हम सभी बच्चे पिछले काफी टाइम से ये ट्राई भी कर रहे हैं कि CET क्वालिफाइंग नेचर का होना चाहिए हमने भी फतेवाद गुर्कुल से जो मतलब CM साब तक या चेयर्मेन साब तक पत्तर पहुंचाए थे और HSSC ने जो नमबर जारी किया था उस पर भी बच्चों ने हरियाना के सभी युवाओं ने ये मांग रखी थी कि CET चार गुना बुलाना वो गलत है कि वेल क्वालिफाइंग नेचर का होना चाहिए तो प्यारे बच्चों कुछ बच्चे कहेंगे सर ये वीडियो आप मलब गलत बना रहे हो टेलेंटिड को मोका मिला चाहिए मैं खुद मानता हूँ कि जो डिजव करता है उसको जोब मिलनी चाहिए अगर क्वालिफाइंग हो गया तो फिर भी तो डिजव करने वाले कोई जोब मिलेगी ना जो डिजव नहीं करेगा में एंती नहीं होगा तो क्वालिफाइंग कर प्यारे बच्चों हजार पोस्तें किसी वेकेंसे के लिए आप भी गई आना बहुत बड़ी बात है बहुत कम आती है तो केवल चार हजार बच्चों को ही मोका मिल पाएगा ना और जरूरी नहीं होता प्यारे बच्चों जिसका पहला पेपर है ना वो मतलब कई बार दिन चांसो में हमने चांसिज में देखा विया कि दूसरे पेपर बच्चा बहुत अच्छा कर लेता है तो केने का मतलब क्या है कि मैं चाता हूँ कि सभी बच्चों को इक्वल मोका मिलना चाहिए अगर एक और सरकार कह रही है कि 50 नंबर से CET क्या हो जाएगा क्वालिफाई हो या इतने नंबर वाला अधर में क्वालिफाई होगा तो प्यारे बच्चों मेरी सरकार से और माननीय चेर्मेन साब से यही डिमांड है कि CET में चार गुना जो बुलाना है वो गलत है क्वालिफाईंग नेचर का CET होना आज के जो टाइम की है ना वो बहुत बड़ी क्या रहेगी जरूरत रहेगी और अभी लग बग आपको पता है प्यारे बचों तेरा लाख युवाओं ने क्या बर रखा है होम बर रखा है तो अगर सभी तेरा लाख युवा है ना इस मुद्दे को उठा पाई ना तो CET जरूर क्वालिफाइंग नेचर का होगा मलब हमारे चेर्मेन साब तक ये बात पहुन चुकी है उन्होंने एक आदी प्रेस कॉनफरेंस में इस बात का जिकर भी किया था CET क्वालिफाइंग नेचर का होना चाहिए वो खुद मानते हैं अगर प्यारे बचों हम सभी हुआ है ना कल हम सभी इस बात को लेकर ट्वीटर कमपेन कर रहे हैं कल 15 तारीक यानि प्यारे बच्चों सनी बार को सुबह 10 बजे सुबह किस टाइम से प्यारे बच्चों सुबह 10 बजे से हम ट्वीटर कमपेन करेंगे और शाम तक ये ट्वीटर कमपेन है चलेगा मेरा कुद का ट्वीटर है जी के बाई प्रदीप सर के न है, सेम हेस्टेग रखना है, क्या हेस्टेग रहेंगे वैंजी के वाई प्रदीप सर के official टेलीग्राम पर डाल दूँगा, और बहुत से बच्चे कहेंगे, सर ये चीज सही नहीं है, लेकिन प्यारे बच्चों ये चीज है ना, हमने महसूस की है ये चीज बिलकुल सही है और कुछ को लगेगा कि सर ये मरलब कुछ बचे कही है सर ये आप आपकी दुकानदारी बंद ना हो जाए इसलिए कर रहे हो तो उनको बता देना चाहता हूँ इन चीजों से हमें कोई फरक नहीं पड़ेगा फतेवाद में जब हम भरी गूर्कुल चला रहे हैं तो इन चीजों से हमें कोई लेना देना नहीं है लेकिन जो student hit की बात होगी ना उसमें हम पहले से ही उस बात को हमेशा उठाते आ रहे हैं अब भी उठाते रहेंगे आपको जब भी आप ट्वीट करो ना एक तो CMO हरियाना को एक डिप्टी CMO को एक हमारे मतलब है आप चोदरी कुली बिश्णोई जो आदूम पर अभी मलब चुनाओ है ना प्यारे बच्चो और जब चुनाओ होता है ना तो सरकार हमारी बात को ज ट्वीट करना है और प्यारे बच्चो हाथ पर हाथ बरे बेट करने से तो अच्छा है कि हम ट्वीट करें और ट्वीट के साथ साथ प्यारे बच्चो आपको पढ़ना भी होगा और प्यारे बच्चो मंडे से रात का आठ वजे वाला सेशन में आपके लिए रात वाला वो शुरू कर दूँगा तो चिंता मत करना हम पढ़ेंगे भी साथ में लड़ेंगे ये नहीं है कि लड़ाई तेको CT qualifying nature का हो गया अगर आपने त्यारी नहीं की तो फिर कोई फाइदा नहीं है केवल Twitter campaign करने के साथ साथ आपको पढ़ना भी होगा तब जाकर हम जीतेंगे धन्यवाद दोस्तो जै हिंदे जै भारत